नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाई का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ। पशुपालन तो हम सभी किसान भाई अपने घरों पर करते हैं और बहुत से किसान भाई देखिए पशुओं की मोहरी अपने पशुओं को लगाते हैं, लेकिन ये मोहरी बहुत ही कम किसान भाई बनाना जानते हैं। लेकिन किसान भाइयों, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप भी मोहरी बनाना सीख जाएंगे। मैं बहुत ही सादा और सिंपल तरीके से आपको पशुओं की मोहरी बनाना बताऊंगा ताकि आप अच्छे से इसको बना सकें। तो किसान भाइयों चलिए शुरू करते हैं। तो पशुओं की मोहरी बनाने के लिए सबसे पहले आवश्यकता होती है एक रस्से की। ये हमें चाहिए होता है 8 मीटर की लंबाई का। सिंगल आप 8 मीटर ले लेंगे और इसको आप दोहरा कर देंगे, यानी कि दोहरा होने के बाद में ये 4 मीटर की लंबाई इसकी रह जाएगी। और दोहरा करने के बाद में दोनों सिरे आप इसके ऐसे पकड़ लेंगे और पकड़ने के बाद में आपको इस तरीके से गांठ लगा लेनी है। ये गांठ तो आप सभी किसान भाई अधिकतर जानते हैं। किसान भाइयों, आप रस्सा किसी भी प्रकार का ले सकते हैं, लेकिन हम अधिकतर रस्सा चौड़ाई का लेते हैं और नरम लेते हैं ताकि हमारे पशु को कोई नुकसान वगैरह ना दे सके। तो किसान भाइयों, गांठ लगाने के बाद में आपको इस सिरे की लंबाई नाप लेनी है। एक हाथ कितनी लंबाई आप इसकी रख सकते हैं। और इतनी लंबाई लेने के बाद में आपको देखिए एक हाथ में इसको कुछ इस तरीके से पकड़ लेना है और अंगूठे की मदद से इन दोनों सिरों को आप अच्छे से दबा लेंगे ताकि कोई भी सिरा इनमें से खिसक ना पाए। और अब आप इसमें से एक रस्सी पकड़ दोनों उंगलियों के बीच से, ये देखिए हमने दो उंगली चौड़ी कर लिया है, इसके बीच से आपको एक सिरा थोड़ा खिसका लेना है। जिधर से हमारा अधिक लंबा रस्सा है उधर से आपको थोड़ा खींचना है। और ये थोड़ा आप इसको नाप भी लेंगे, चार साढ़े चार इंच की लंबाई आप इसकी रखेंगे, एक बिलान तो अधिक हो जाएगा। तो आपका ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। एक सिरा हमारा इधर हो गया और एक सिरा हमारा दोनों उंगलियों के बीच में से इधर हो गया और बाकी का रस्सा हमारा इधर हो गया। तो अब आपको करना क्या है, अंगूठे से आप इसको इस तरीके से दबा लेंगे और परली साइड का जो हमारा हिस्सा है उसको आप अंगूठे के ऊपर से उतार के कन्नों उंगली के पास में इस तरीके से रख देंगे। ये देखें कुछ इस तरीके से। और जो हमारा अधिक लंबा रस्सा इधर है इसको आप पकड़ करके अंगूठे और उंगली के बीच से ऐसे छोड़ देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का हो जाएगा। और जो ये हमारे उंगलियों के बीच में सिरा है इसको पकड़कर आप अंगूठे के पास से जो रस्सा गया है उसके नीचे से निकाल देंगे, ये कुछ इस तरीके से। और बस ये आपकी गांठ लगकर तैयार हो जाती है। आप तीनों सिरों को थोड़ा-थोड़ा खींच करके इस गांठ को टाइट कर देंगे। और किसान भाइयों, ये हमारा मोरी का एक हिस्सा बन चुका है। आपने देखा यहाँ तक का कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। अब हम इससे आगे का हिस्सा बनाएंगे। आपको इसको इस तरीके से देखिए जहाँ गांठ लग चुकी है फिर से एक हाथ से पकड़ लेना है और जहाँ पर गांठ लगी है वहाँ से आपको एक बिलांद इसको नाप लेना है। अब यहाँ से रस्से को आप फिर से उसी तरीके से पकड़ लेंगे, अंगूठे और उंगलियों के बीच में टाइट करके, और उंगलियों के बीच से एक सिरे, एक रस्से के सिरे को आप फिर से खींचेंगे, लेकिन इस बार आपको ये काफ़ी लंबा खींचना है।
ये देखिए कुछ इस तरीके से आप इसकी लंबाई लगभग जितनी हमने पहले एक हाथ की नापी थी इतनी लंबाई आप इसकी दोबारा से कर लेंगे। उससे थोड़ी बहुत अधिक भी हो जाए कोई इससे दिक्कत परेशानी नहीं है। तो इस सिरे को उंगलियों के बीच से निकालने के बाद में आपको फिर उसी तरीके से अंगूठे से इसको अच्छे से दबा लेना है और जिस हिस्से में को हमने पहले तैयार किया है उसको अंगूठे के ऊपर से ऐसे उतार देंगे और इधर से ये रस्सा फिर उसी तरीके से अंगूठे और उंगलियों के बीच से निकाल देंगे। इस तरीके से आप ये हो जाएगा। और ये जो सिरा हमने देखे उंगली के बीच में रखा है इसको फिर से अंगूठे के पास से ऐसे निकाल देंगे। ये कुछ इस तरीके से आप इसको ऐसे निकाल करके इस गांठ को दोबारा से टाइट कर देंगे। तीनों सिरों को आप थोड़ा थोड़ा खींच देंगे और ये टाइट हो जाएगी। और इस गांठ को टाइट करने के बाद में लगभग हमारी मोरी बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही थोड़ा काम इसमें रह गया है, वो अभी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह की हो जाएगी। दो सिरे हमने इसके लंबे रखे हैं और एक सिरा हमने थोड़ा छोटा रखा है। अब आप इसको छोटे सिरे को पकड़ लेंगे और जो रस्से का सबसे लंबा सिरा हमारा बचा है उसको पकड़ करके आप इस छोटे वाले हिस्से में से बीच में से निकाल देंगे, ये कुछ इस तरीके से। और इसको निकालने के बाद किसान भाइयों हमारी मोरी बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आपने देखा बहुत ही आसान तरीका, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब हम इसको थोड़ा पशु को भी लगा करके मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से लगानी है। तो आपको कुछ इस तरीके से पकड़ करके पशु के मुँह में ऐसे डाल देनी है। और जो ये हमने दो इसके सिरे लंबे रखे हैं इसको कान के ऊपर से या नीचे से जैसे भी आप बांधना चाहते हैं इसको बांध करके इस तरीके से यहाँ पर गांठ लगा देंगे। दो गांठ आप इसकी लगा देंगे और ये गांठें लगने के बाद में आपके पशु को आपकी बनाई हुई मोरी लग चुकी है। आपने देखा किसान भाइयों केवल दो तीन मिनट में ही हमारी मोरी बन करके तैयार भी हो चुकी है और हमारे पशु को लग भी चुकी है। तो किसान भाई उम्मीद करता हूँ आज के बाद आप भी अपने पशुओं के लिए मोरी घर पर आसानी के साथ में बना सकते हैं। तो किसान भाइयों ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई तो मेरे वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और जो किसान भाई मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि आने वाली वीडियो उन तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।